बहुत बड़ा खुलासा कर दिया है चार लोगों को हिरासत में लिया CCTV से चारो आरोपी की पैचान की गई है जीतन सहनी से दो लोगों ने पैसे उधार लिये थे और पैसे की बदले जीतन सहनी ने अपनी बाइक गिरवी रखी थी बाइक छुडाने देर रात पहुंचे थे चार लोग और दो दन पहले जीतन सहनी से कहा सुनी भी हुई थी दोनों ने जीतन सहनी को धमकी भी दी थी और इस पूरी खबर के देख जानकारी के साथ निव जेटीन संबाब दाता दर्भंगा से विपन अमारे साथ पोल लाइन पर जुड़ गए हैं विपन क्या है ये पूरा मामला क्या इन लोगों की पहचान जो CCTV क्यामरे में नजर आ रहे हैं वो हो सकी हैं वो कौन लोग थे जिन से पैसे लिए गए थे जी बता दें कि ये चारो उसी गाउं के हैं और आसपास कहीं लोग हैं जिसकी पाचान सिसी टीवी से पूरे मामले की खुलाता हुई चुकि चारो रात में पहुंचे थे उनके घर और रात में भी उनके घर पहुंचे थे इसलिए पहुंचे थे चुकि इन लोगों ने उनसे जीतन सानी से ब्याज पर रुपे ले रखा था और रुपिया के लेंदेन का विबाद दो दिन पूर्व से ही चल रहा था और रुपिया देने के बदले जितन सानी ने उनकी बाइक रख ली थी जो शुक्रिटी के अधार पर उसके बाइक रखे थी जो तो रुपिया वापस आएगा तो बाइक ले जाना लेकिन उस राद जो है ये लोग पूरे प्लान के साथ वाँ पहुचे और उनसे जाके कहा सुनी हुई हो जो बाइक अपना लेने हो गये थे जिसके बाद कहा सुनी हुई होगी और कहा सुनी के बाद इसनी बड़ी घटना को अंजाम दिया गया होगा चुकि पुलिस अभी पूरे मामले में खुल के नहीं बता रही है चुकि हिरासत में लेने की बात करी है गिरफ्तारी की बात अभी नहीं सामने आ रही है लेकिन पुलिस ने ये बताया है प्लेस बिगरती जारी करते हुए कि उनको हिरासत में रखा गया है और भी कई बिंदों पर अभी जाच चल रही है जी विपिन इस बारे में जानकारी दीजे कि जो चौर लोग CCTV कैमरे में नजर आ रहे हैं क्या वो स्वक्त गाउं में मौचूद हैं पुलिस उनके उपर किसी तरह की कोई कारवाई कर सकती है साथी साथ क्या इस बाबत कोई जानकारी सामने आई है कि कितने पैसों का लेंदेन हुआ था सबसे पहले ये बता दूँ कि जो चारो CCTV में दिख रहा है जिनसे पैसे की लेंदेन हुई थी चारो को पुलिस अपने हिरासत में रखी हुई है चारो को हिरासत में रखकर ठाने में पूश्ताश की जा रही है पैसे का अभी खुलासा नहीं हुआ कि कितने पैसे उनसे लेंदेन किया गया था प्लिस कर रही है कि आगे खुलासे किये जाएंगे लेकिन पैसे के लेंदेन हुआ था वो भी बियाज पर जीतन सहनी ने इन चारों में से 2 को दिया था और दोनों लोगों का जो एक बाइक था उसे जीतन तरनी रखे हुए थे अपने पास सुगिर्टी के अधार पर कि जब पैसे वापस दोगे तो बाइक देंगे और इसी बाइक की लेंडें तो नहीं थी लेकिन बाइक लेने के लिए ये लोग रात में पहुंचे थे और बाइक जब नहीं दिया गया कहा सुनी हुई उसके बाद ये घटना को अंजाम दिया गया बबब शुक्रिया आपका माय साथ जुड़ने के लिए और पिता के अत्या के बाद वियाईपी प्रमुक मुकेश रहनी दर्भंगा के बिरॉल में अपने घर पहुंचे मुकेश रहनी के घर पहुंचते ही महल काफी गमगीन हो गया पिता का शव देख मुकेश रहनी बहुत भावक हो गया मुकेश रहनी के पहुंचने के बाद बहुत बड़ी संख्या में लोग इकत्रत हो गया मुकेश रहनी ने अपने पिता की अर्थी को गंधा दिया एक्स्ट्यूसिव तस्विरे हम आपको दिखा रहे हैं मुकीश सेहनी ने अपने पिता को यर्थी को कंधा दिया है पत्नी और बच्चे जब वहां पहुँची तो फूट फूट कर रोले लगे क्योंकि बहुत ही जगने अपराध के तहत अपराधियों ने इतनी बड़ी वारदात को अंजान दिया और उनके पिता की निर्मम तरीके से हत्या की गई है जिसे देखकर मुकीश तहने भी बहुत भावुक हो गए उन्होंने अपने शूशल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्ट से भी इसकी जज़ा की और बिहार सरकार से दर्पास करने के बाद कहीं कि जल से जल अपराधियों पर अंकुश लगाए जाए उनके खलाफ कारवाई की जाए और मुकीश तहनी के पिता की हत्या पर सियासत बेहत्तीज है तीजस्वी आदव ने सरकार पर जोड़दार हमला बुला तीजस्वी आदव ने कहा कि सरकार का इकबाल ही खात्म हो गया है बिहार में लगातार हत्याई हो रही है तीजस्वी ने मुकीश तहनी के परिवार के ब्रती समवेधना जाहर करतेवे कहा कि बिहार में सत्ता संपोशत, सत्ता संरक्षद और सत्ता प्रायूजत अपराद और धस्त कानून विवस्ता की जिम्मेवारी कौन लेगा तीजस्वी ने कहा कि बिहार में गुंडार राज कायम हो गया है जो वियाईपी पाटी के संरक्षक हैं उनके पिता की निर्मा महत्या कर दी गई है इसका हम लोगों को बहुत दुख है और पूरी परिवार के प्रती हम लोगों की सन्वेधना है इस दुख्ये घरी में ईश्वन जो है उनको मजबूती देने का काम करें और हम कह सकते हैं कि सरकार द्वारा ये संरक्षित अपराद हैं संपोशित अपराद हैं ये प्रयायुजित सरकार द्वारा है तो बिहार में पूरी तरके से बिहार को हम कह सकते हैं कि गुंडा राज जो है स्थापित हो चुका है